दोस्तों, आज के इस Hindi to English translation video में हम ट्रांसलेट करेंगे इंग्लिश में Ram kha chuka hai। तो चलिए हम इसे इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं। देखिए, जिस वाक्य के अंत में चुका है रहता है वो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का सेंटेंस होता है और ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का सिंपल सेंटेंस है, यानी अफर्मेटिव है, जिसमें कि एकदम साधारण सा है। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का जो सिंपल सेंटेंसेज होता है उसे इंग्लिश में ट्रांसलेट करने का नियम है। सबसे पहले आपको सब्जेक्ट लिखना है, तो इस वाक्य का सब्जेक्ट है राम, तो सबसे पहले राम लिखेंगे, उसके बाद हैज या हैव, ठीक है। तो नाउन के साथ जो सिंगुलर नंबर का नाउन होता है उसके साथ हैज रहता है, तो राम हैज, उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो यहाँ पे वर्ब क्या है, वर्ब है खाना, और खाना को इंग्लिश में ईट कहते हैं और ईट का थर्ड फॉर्म होता है ईटेन। Ram kha chuka hai, राम हैज ईटेन। यदि होता कि राम ने खाया है तब भी आप इसे इंग्लिश में कहते हैं राम हैज ईटेन। दोस्तों, आपको इस चैनल पर इसी तरह की छोटे-छोटे वीडियो मिलती रहेगी, जिससे कि आप थोड़े-थोड़े समय में ही अपने इंग्लिश इम्प्रूव कर सकेंगे।